हे दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है और हम सब व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं। और यूज़ करते वक्त बहुत बार ऐसा होता है कि जब आप किसी को मैसेज करते हैं तो आपके मैसेज के रिप्लाई में आपके दोस्त आपको emojis भेजते हैं और उन्हें देखकर आपको समझ नहीं आता है कि इसका क्या मीनिंग होता है। और या कभी-कभी आपको रिप्लाई में emojis यूज़ करने का मन भी करता है, लेकिन आपको ये समझ में नहीं आता है कि कौन से इमोजी यूज़ करूँ, क्योंकि आपको emojis के मीनिंग नहीं पता होते हैं। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी emojis के मीनिंग जान जाएंगे, वो भी हिंदी और इंग्लिश दोनों में। दोस्तों, emojis का मीनिंग बताऊं उससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि emojis को सात कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। Smileys and people, animals and nature, eat and drink, activities, travel and places, objects and symbols. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको emojis की पहली कैटेगरी स्माइलीज एंड पीपल के बारे में बताने वाला हूं, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा यूज होने वाली emojis हैं और इसमें भी सिर्फ स्माइलीज के बारे में जानेंगे। और अगर आप सभी टाइप्स और कैटेगरीज के emojis के बारे में जानना चाहते हैं तो चैनल Sanjay Meena को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें। So let's begin. सबसे पहले जो emoji है वो है ये, इसे ग्रीनिंग face emoji कहते हैं। जब आप खुश होते हैं तो इस इमोजी को यूज़ कर सकते हैं और ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली इमोजी है। दूसरी इमोजी है ये, इसे smiling face with open mouth emoji कहते हैं। जब आप सकारात्मक मूड में होते हैं और कोई एक्साइटमेंट होती है तब इस इमोजी को यूज़ कर सकते हैं। इस इमोजी को smiling face with open mouth and smiling eyes कहते हैं। जब आप बहुत जोर से हंसते हैं या बहुत उत्साह में होते हैं और दिल से हंसते हैं तो ये इमोजी यूज़ कर सकते हैं। इस इमोजी को grinning face with smiling eyes emoji कहते हैं। जब आप जोर से और दिल से हंसते हैं तो इस इमोजी को यूज़ कर सकते हैं। इसे आप कटाक्ष के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इस इमोजी को smiling face with open mouth and closed eyes कहते हैं। जब आपको कोई बात पे बहुत हंसी आती है या कुछ बहुत फनी हुआ होता है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी को यूज़ कर सकते हैं। इसे smiling face with open mouth and cold sweat emoji कहते हैं। जब आप किसी डिफिकल्ट सिचुएशन से बाहर आते हैं और खुश होते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी को यूज़ कर सकते हैं। इसे face with tears of joy emoji कहते हैं। जब किसी बहुत ही खुशी या हंसी के कारण आपकी आंखों से आंसू आने लगते हैं तब आप इस इमोजी को यूज़ कर सकते हैं। इसे rolling on the floor laughing emoji कहते हैं। जब आपको कोई जोक भेजता है और आपको बहुत ज़्यादा हंसी आती है तो आप इस इमोजी को यूज़ कर सकते हैं। इसे स्माइलिंग face emoji कहते हैं। जब आप खुश होते हैं तो इस इमोजी को यूज़ कर सकते हैं। इसे smiling face with smiling eyes emoji कहते हैं। जब आप खुश होते हैं, संतुष्ट होते हैं और आपको मन की शांति महसूस होती है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे smiling face with halo emoji कहते हैं। ये इमोजी प्रेयर या विश करने के लिए यूज़ करते हैं और अगर आपने कोई अच्छा काम किया है वो बताने के लिए भी आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं।
इसे शशिंग फेस इमोजी कहते हैं। जब आपको किसी को चुप रहने के लिए कहना हो या कोई सीक्रेट रखने के लिए कहना हो तो आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे स्लाइटली स्माइलिंग फेस कहते हैं। जब आप थोड़ा खुश होते हो तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे अपसाइड डाउन face emoji कहते हैं। जब आप जोक करते हैं और कोई सीरियस हो जाता है तो इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं, ये बताने के लिए कि आप मजाक कर रहे हैं। इसे विंकिंग फेस इमोजी कहते हैं। इसका मतलब है आंख मारना। अगर आप किसी से फ्लर्टिंग करना चाहते हो तो इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे रिलीव्ड फेस इमोजी कहते हैं। जब आप किसी तकलीफ या मुसीबत से बच जाते हैं और आपको सुकून मिलता है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे smiling face with heart eyes कहते हैं। जब आप किसी से प्यार करते हो या प्यार एक्सप्रेस करना चाहते हो तो इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। और ये बाकी के इमोजीज हैं जैसे smiling face with smiling eyes and three hearts, face throwing a kiss, kissing face, kissing face with smiling eyes, kissing face with closed eyes. इन सब का मीनिंग कुछ इसी तरह का है और आप इन सब को सिचुएशन के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। इस इमोजी को face savouring delicious food emoji कहते हैं। जब किसी मज़ेदार या टेस्टी फूड की बात हो रही है तो आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे face with stuck out tongue emoji कहते हैं। जब आप सीरियस नहीं होते हो और मजाक के मूड में होते हो तब आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हो। इसे face with stuck out tongue and tightly closed eyes emoji कहते हैं। जब आप किसी का मजाक उड़ाने के मूड में होते हैं तो इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे face with stuck out tongue and winking eyes emoji कहते हैं। इस इमोजी को आप जोक करने के लिए या फ्लर्टिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसे क्रेजी फेस इमोजी कहते हैं। जब आप किसी खुशी में पागल हो जाते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी को यूज़ कर सकते हैं। इसे face with a raised eyebrow emoji कहते हैं। जब आपके दिमाग में कोई सवाल उठ रहा है या कुछ सोच रहे होते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे फेस विथ मोनोकल इमोजी कहते हैं। अगर आपको किसी पे शक है या आप किसी पे भरोसा नहीं कर पाते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे नर्ड फेस इमोजी कहते हैं। जब आप अपने आप को इंटेलिजेंट या स्मार्ट दिखाना चाहते हैं तो आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे फेस विथ सनग्लासेस इमोजी कहते हैं। जब आप कूल होते हैं यानी मस्त मूड में होते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे smirking face with starry eyes कहते हैं। जब आप किसी सेलिब्रिटी को मिलते हैं या आपको कोई चीज़ अमेजिंग लगती है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे face with party blower and party hat emoji कहते हैं। जब आप कोई पार्टी सेलिब्रेट करने के लिए कहना चाहते हो या फिर किसी से पार्टी मांगते हो तो इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मली किसी का बर्थडे विश करने के लिए भी इस इमोजी का यूज़ करते हैं।
इसे स्मर्किंग विम्सिकल face emoji कहते हैं। जब आप फ्लर्टिंग करना चाहते हो तो इस इमोजी का यूज कर सकते हैं। इसे अनअम्यूज्ड फेस इमोजी कहते हैं। जब आप किसी बात को लेकर इंटरेस्टेड नहीं हो या आप किसी बात से सहमत नहीं होते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी को यूज कर सकते हैं। इसे डिसअपॉइंटेड फेस इमोजी कहते हैं। जब आप निराश होते हैं या आपको किसी बात का बुरा लगता है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज कर सकते हैं। इसे पेंसिव फेस इमोजी कहते हैं। ये इमोजी नीचे देखते हुए चेहरे की है और जब आप सेटिस्फाइड नहीं होते हो या आप निराश होते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज कर सकते हैं। इसे वरीड फेस इमोजी कहते हैं। जब आप किसी बात को लेकर परेशान हो रहे होते हैं या आपको चिंता हो रही होती है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज कर सकते हैं। इसे कंफ्यूज्ड फेस इमोजी कहते हैं। जब आप कुछ पढ़ते हैं, देखते हैं या सुनते हैं और अगर आपको समझ में नहीं आता है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे फ्रॉनिंग फेस इमोजी कहते हैं। जब आप किसी बात से खुश नहीं होते हैं, निराश होते हैं तो ये दिखाने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। सफरिंग फेस इमोजी, जब आप स्ट्रगल कर रहे होते हैं और आपको सक्सेस नहीं मिल रही होती है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे कन्फाउंडेड फेस इमोजी कहते हैं। जब आप बहुत परेशान, दुखी या बीमार होते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे टायर्ड फेस इमोजी कहते हैं। जब आप थके हुए होते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे वेयरी फेस इमोजी कहते हैं। जब आप मेंटली और फिजिकली पूरी तरह से थक चुके होते हैं और अकेले रहना चाहते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे face with begging eyes emoji कहते हैं। जब आप किसी से कुछ मांगना चाहते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे face with steam from nose emoji कहते हैं। जब आप किसी बात पे प्राउड महसूस कर रहे होते हैं तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे क्राइंग फेस इमोजी कहते हैं। जब कोई आपको हर्ट कर रहा होता है या आपको रोना आ रहा होता है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे लाउडली क्राइंग फेस इमोजी कहते हैं। जब आप बहुत ज़्यादा निराश होते हैं या आपको बहुत ज़्यादा रोना आ रहा होता है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। इसे एंग्री फेस इमोजी कहते हैं। जब आपको गुस्सा आ रहा होता है तो ये बताने के लिए आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं। और इस वीडियो में जो आखिरी इमोजी है वो है ये। इस इमोजी को पाउटिंग फेस इमोजी कहते हैं। जब आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है तब आप इस इमोजी का यूज़ कर सकते हैं ये बताने के लिए कि मैं बहुत गुस्से में हूँ।
तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको पचास emojis के मीनिंग बताए हैं। बाकी के emojis के बारे में मैं इस वीडियो के पार्ट टू में बताऊंगा, जो इससे भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और प्रॉमिसिंग होगा। और अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं और बाकी के emojis के मीनिंग जानना चाहते हैं तो चैनल Sanjay Meena को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे जब भी मैं इस वीडियो का पार्ट टू अपलोड करूँगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उस वीडियो को देखकर बाकी emojis के मीनिंग जानकर अपनी नॉलेज और अवेयरनेस बढ़ा सकते हैं। शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करके अपने सुझाव दें। Finally, thank you for watching the video.